सोशल मीडिया पर एक वीडियो वारल हो रहा है जिसमें कावड़ी अपने कंधे पर कावड की जगे भगवान शंकर की मूर्ती को रख लेता है और सड़त पर निकल बढ़ता है उसने भगवान शंकर की मूर्ती को बनवाया और उसे अच्छे तरीके से तैयार किया आमदोर पे कावड़ी ये अपने कंधों पर कावड रखते हैं लेकिन यहाँ पर ये भगत भगवान अशिव शंकर को ही अपने कंधे पे लेकर चल रहा था जिसने भी ये देखा उसे ये दुरिश्य काफी मनोहर लगा आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि भगवान शंकर की इमूर्ति के पनी सुन्दर दिखाई दे रही है कावड़ी अपने साथ एक कुर्सी भी लेकर चुप रहा और जैसे ही वो ठक जाता है वो भगवान शंकर को कुर्सी पर बिठा देता है और खुद भी आराम करने लगता है और जो वो रिलेक्स हो जाता है तो फिर से वो मूती को अपने कंधे पर बिठाता है और आगे चल पड़ता है दोसको भगती इंसान के मन में हुदी है उसे दिखाने का तरीका हर किसी का अपना अलग-अलग होता है आप हमें कॉमेंट सेक्शन में जरू बताएं आपको ये का वर्वाना कैसा लगा